तो मैं यूपी के महराज गंज बे बारिश के लिए महिलाओं ने ऐसा तोटका किया जिसकी चारों तरफ चर्चा हो रही है महिलाओं ने पूर्व चेर्मैन को बंदक बना कर कीचर से नहलाया माननेता है कि ऐसा करने से इंद्र भगवान खुश होंगे और बारिश होंगे बारिश के लिए टोटका पूर्व चेर्मैन को कीचर से नहलाया तस्वीरे यूपी के महराज गंज की हैं देखे किस तरह महिलाओं ने नगरपाली का परिशत के पूर्व चेर्मैन गुड्व चेर्मैन को बंदक बनाया उन्हें बकायदा कुर्सी पर बिठाया गया फिर उनके हाथ और पैर रस्यों से बात दे गए तब एक महिला ने बाल्टी में कीचर का गोल तयार किया और फिर पूर्व चेर्मैन को कीचर से नहला दिया महिलाओं पूर्व चेर्मैन को कोई सजा नहीं दे रही बल्कि एक टोटका है मन्यता है कि इससे इंदर भगवान खुश होंगी और बारिश होंगी तस्वीरों में देखें किस तरह पूरे घटा क्रम के दौरान हसी वजाक का दौर भी चल रहा है कीचर से नहलाने के बाद महिलाओं ने पूर्व चेर्मैन को साफ पानी से भी नहलाया ग्रामिनों ने बताया कि ये सब इंदर भगवान को खुश करने के लिए किया गया महिलाओं का बानना है कि अगर गाओं के किसी प्रमुक व्यक्ति को इस तरह कीचर से नहलाया जाए तो भगवान खुश हो जाते हैं फिर बारिश जरूर होती है बारिश नहीं होने की वज़े से परिशान महिलाय तोटके के लिए पूर्व चेर्मेन के घर पहुच गई महिलाओं ने नौतनवा नगर पालिका के पूर्व चेर्मेन को घर से बाहर आने को कहा और वो जैसे ही भार निकले तो महिलाओं ने उनके हाथ पैर रसी से बान दिये उसके बाद बाल्टियों में भरे कीचर से पूर्व चेर्मेन को नहला दिया महिलाओं की यहरका देख पहले तो पूर्व चेर्मेन को कुछ भी समझ नहीं आया जब महिलाओं ने उन्हें इसकी वज़ा बताए तो वो भी हसने लगे पूर्वी चेर्मेन ने कहा कि महिलाओं ने गाओं के भलाई के लिए ये सब किया है इसका बुरा कैसे माना जा सकता है नौतर्मा इलाके में भी लोग इसी समस्य से जूच रहे इसलिए इंद्रवगवान को खुश करने के लिए महिलाओं ने अनोखा तोटका किया है तोटकी का ये वीडियो अब सोशल मीरिया पर खूब वैरल हो रहा है पर ग्रामनों को इंतिजार है कि तोटकी के बाद कम से कब बारिश तो हो कहीं बारिश ने तबाही मचा रखा है तो वहीं महराज गंज में फसले बारिश न होने के कारण बरबाद हो रही है इस कारण किसानों वा अस्थानी महिलाओं ने नगरपालिका परिसत नौतनवा के पूर्व चेर्मेन गुड़ु खान पर तोटका अजमाते हुए कीचर से नहलाया है इन लोगों का ऐसा मानना है कि गाउं या कस्वे के मुखिया के साथ ऐसा करने से बारिश होती है और सूखे से निजात भी मिलती है फिलाल इस टोटके से बारिश हो या ना हो लेकिन छेतर में नगरपालिका के पूर्व अध्यच को हाथ पैर बांद कर कीचर से नहलाने का बीडियो भी तेजी से वारल हो रहा है तो वहीं छेतर में चर्चा का बिसाय बना हुआ है बरजंदर पांडे, न्यूज स्टेट, महराज गंज